सबसे पहले हम एक पुरानी डायरी लेनी हो कि पुरानी या नई जो भी आपके पास हो आप डायरी ले सकते हैं कबर उसका खराब हो तो कोई दिक्कत नहीं है और आपको यह कार्ट बोर्ड लेना होगा एक उसके फ्रंट पेज के लिए और बैक के लिए हम एक ही कपड़ा ले अब कोई भी कपड़ा जो भी आपके पास पड़ा हूँ वो ले सकते हैं या फिर आप पेपर भी यहां पर लगा सकते हैं अब इसको मैं फाबिकॉल की हल्प से स्टिक कर देती हूँ क्योंकि यह पुरानी डाइरी है तो इसका बैक काफी खराब हो चुका था फ्रंट और बैक तो अनोही बर डाइरी पूरी प्लेइन है तो इस पज़े से मैंने सोचा कि क्यों ना इसी को डेकोरेट किया जाए शो देट यह अच्छे से हमारे यूज में आ जाए और मैंने इ इस तरीके से आपको कट कर लेना है कि कट करने के बाद साइट साइट में काफी सारे रफ फेज़ रह जाते हैं तो इसको रेकमाल की हल्प से थोड़ा साप क्लीन कर लेंगे तो वो स्मूध साफेस दिखाई देने लगेंगे और उसका जितना भी और जो दिख रहा होता है निकले हुए और इसे वो चले जाएंगे यह करने के बाद आपको इसे सिंप्ली स्टिक कर देना है यह मैंने सारे कर लिये हैं एकमाल से स्मूध कर लिये सारे सफिसस अब मैं यहाँ पर यह जैसो यूज कर रही हूँ बिकर्ज आपको पता है कि कलर जो है वो नहीं ठैरता है ऐसे सफेस पे तो उसके लिए हमें पहले जैसो यूज करना होता है ताकि इसका टेक्स्च्च्चर काफी अच्छा है इसके उपर अगर आप कलर देता है तो वो लॉंग लास्टिंग होता है तो मैंने इस तरीके से अपने सारे चीजों को मैं पेंट कर लूँगी डोर्स पगेरा सब अब यहां पर मैंने यह एकली कलर लिया हुआ है ब्लैक कलर और जो कप्ड़ा मैंने लगाया हुआ था वो ड्राय हो चुका है तो इससे मैं पूरा ब्लैक कलर से कलर कर दूँगे तो इसको थोड़ा सा विंटेज लोक मिले उसके लिए मैंने किया हुआ है और यह यहां पर मैंने जाली के लिए कपड़ा लगा दिया है पीछे आप देख सकते हैं और इस कप्डे को मैंने फाविकॉल से स्टिक कर दिया है और मैं इस डोर को फाविकॉल की हल्प से डायरी अब जो यह जहां पर लगाने हैं आप ब्लैक कलर दूगी यूगी दोर थोड़ा से लुक देना है उसको डोर का तो मैंने छोटे काते हुए हैं उसके बीच के जो आप कह सकते हैं कुछ भी डेकोरेटर पीस लगाने हैं तो उसके लिए मैंने इसको स्मॉल साइजेस में काटा है अब इसको कलर कर लेती हूँ और मैंने रेट में थोड़ा सा ब्लैक कलर मिलाया हुआ है वही ब्लैक का ब्रश जस्ट उसको टेक्च्चर में दिया है सो देट यह लकडी वाला लुक जो आता है कि लकडी के फनीचर का कलर होता है वह लुक मैं इसको दे सको अब यहां पर मैं यह जो ब्लैक कलर सूख गया है सूखने के बाद मुझे यहां पर यह दोर्स को स्टिक कर देना है जो मैंने काटे हुए थे पहले स्टार्टिंग में इसको मैं स्टिक कर दिया है स्टिक करने के बाद इस पर भी सेम कलर कर लेना है यह देखिए इस करेक्चर बहुत ही प और स्टेंसल की यूज से मैंने वाइट कलर से इसको इस तरीके से कॉर्णनर में डिजाइन बना दिया है आपके पास अकर कुछ रखा और स्टोन वकर आप भो भी लगा सकते हैं फिर थोड़ा सा ये विंटेस लुक देने के लिए थोड़ा सा शेड देने के लिए मैंने उससे ही वाइट कलर को थोड़ा सा शेड दिया हुआ है दोर्स के आसपास और बिंडो पे भी ये देखिया है ये हो गया है अब कलर ड्राय होने के बाद मैं इसमें ये 3D आउटलाइनर है मेरा सिल्वो कलर का मैं उससे यूज कर रहे हूँ उससे मैंने ये स्टोन्स बना दिये ये सूखने के बाद इकदम ऐसा स्टोन वाला लुक देते हैं कि जैसे आपने यहां पे कोई पर्ल वगयरा लगाया हुआ हो इसे डॉट डॉट कर दिया मैंने और सेम वही उपर भी उसकिया है बिंडो में थोड़ा सा पॉल एफेक्ट देने के लिए और ये हैंडल मैंने बनाया हुआ है मतबलेक मैंने उसे ग्लूगन की हल्प से इसको बनाया हुआ था आपके पास अगर कोई पीस रखा हुआ है या आप नॉर्मल क्ले को भी रोल करके लगा सकते हैं या हैंडल क्ले कुछ भी आ और अब देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है अब थोड़ा सा शेट मैंने इसको गोल्डन का शेट दे देती हूँ तो थोड़ा शाइनी एफेक्टो एक स्पेशल सी गिफ्ट बन रही है आपकी अपने लिए सो अच्छी लगनी चाहिए वो और आप देख सकते हैं कित है और यह हमारी डैरी डैरी रेडिया है इसमें अपनी जीजे लिखती हूँ बढ़ इसका कवर बहुत खराब हो गया दो अब आप देख सकते हैं कितनी ब्यारी लग रही है अरब डैरी नबर 2 पे आते हैं तो इस तरीके के डैरी इस हमारे होते हैं या मांके पे मिल जाते ह इसका सफेस ऐसा होता है इस पर आप अपकलर नहीं कर सकते हो लिए अगर अपकलर करेंगे तो निकल जाएगा तो इसलिए इस पर पहले मैं टिशु पेपर लगा रही हो ठीक है तो यह पर पाऊं अच्छे से और उसका कलर निकलेना और लॉंग लास्टिंग रहे है मैंने ट्राइ किया था बट यह टीशू पेपर वाला बहुत ज्यादा अच्छा नहीं गया था तो मैंने उसको टीशू पेपर को एक आजा टेक्स्चर यूज किया और जो निकल रहा था पार्ट उसको निकाल दिया उसके बाद कुछ इस तरीके से हो गया था और इसके उपर मैंने जैसो यूज किया है अगीन जैसो आपको पता है मैं ज्यादा तर सारी चीजों में यूज करती हूँ इसका सरफेस था बिना जैसो यूज किये हुए तो जैसो को बनाने की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बोक्स में देदूँगी आप वहांसे चेक कर सकते हैं और यह हमारा जैसो सूग गया है अब इसके बाद मैं और यूज करूँगी राइनब मैं यहां पर औरंच कलर यूज करें आप कोई भी कलर यूज कर सकते हैं और मैं थोड़ा सा शेड दूँगी इसको ऐसे चीज़ों में ब्राइट कलर्स काफी अच्छे लगते हैं क्योंकि इन ब्राइट कलर्स के उपर अगर आप कुछ भी कुटेशन अगेरा कुछ भी लिखते हैं जो भी आपको लगता है कि बहुत अदा मॉटिवेट करता है लाइफ में जो चीज आपको भी मैसेज लिखन येलो औरेंज और वाइट यहां पर मिक्शर करूंगी आप देख सकते हैं कैसे ब्लाइन करना है मतब कलर को आप इस तरीके से ब्लाइन करें कि वह अलग से लाइन्स ना दिखाई दें कि यहां आपने ये कलर अलग यूस किया है उसको एक साथ इस तरीके से ब्लाइन करते जा यहां काफी अच्छा दिख रहा है और इसको आपको अच्छे से पूरा उपर तक बलैंड कर लेना है इस चीज कब बहुत ध्यान ग्री siya हिस्ट तीन तो अनको प्रॉपर जब मिक्स नहीं होते है ना तब तक बो लुक नहीं आता है हम देख सकते हैं कितना प्यारा लुक आ रहा है इसका कलर करने के बाद एक बार मैं इसे सूख जाने दूँगी अच्छे से जब यह ड्राय हो जाएगा तब फिर मैं इसके उपर अपना जो भी मुझे लिखना होगा देखती हूं क्या लिखती हूं कि फिर मैं इसके उपर लिखूंगी और यह साइट से आप देख रहे हूं इनको कलर करना मत बूले कि अलग से दिखाई देंगे ना तो काफी बिकार दिखाई देंगे क्योंकि आधा आपने पेंट किया आधा नहीं किया है और अब आप देख सकते हैं यह मेरी डाइरी कि अच्छी बहुत अच्छी लग रहे है अब नेचे में अपने नेचे में अपने नेचे में अपना नाम लिख दूँगी सो देट यह पूरा कम्प्लीट लुक देने लगेगी आप चाहों तो यहां ब्लैक कलर से भी लाइक पैंसल से पहले लिख लीजिए और उसके उपर ब्लैक कलर को ब्रश की हल्प से भी लिख सकते हैं बट माकर से बहुत जादा एजी हो जाता है और यह यहां पर मैंने अपना नाम लिख दिया आप भी थोड़ा सा ब्लैक लग रहा है तो एक काम करते हैं मैं इस पर कुछ स्टाल्स बगेरा बना देती हूं आप कुछ भी बना सकते हैं या कोई अगर आपकी पेड़िट पिक है आप वह एड़ करना चाहते हैं वह भी एड़ कर सकते हैं इस तरीके के डायरीज आप आप अच्छा लगेगा लगी एक ऐसी चीज है जो बहुत ही स्पेशल होती है लोग अपनी स्पेशल चीजें ही इसमें लिखते हैं राइट और यह देखे कितना प्यारा लग रहा है अब यह अब बना लिजिए कि आप चाहो तो कोई और डिजाइन भी बना सकते हो या जो भी आप अगर चाहो तो पूरा उपर से रीचे तको एच्छा सा कोट जो आपको लगता है कि आपको मॉटिवेट करता है कुछ तो इस तरीके से कोई कोटेशन भी लिख सकते हैं या माई सीक् अगेगा आम शॉर लिखा हुआ यह लीच है हमारी डायरी हो गई है तयार तो फ्रेंट्स अगर आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज दू लाइक शेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक्स पर वाच